बच्चों कल मैंने आपको तुलेता संबंद पर मैंने एक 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 जामपल दिया था आपको आपने देखा भी होगा आपको याद भी होगा ठीक है और वो जो तुलेता संबंद का एक जामपल था ठीक वो जो फलन था सुरी जो मेरा संबंद था वो संबंद कौन से था वो आप चाहें तो बीना रोष्टर रूप में बदले भी आप निर्मार बिधी वाले सम्मंद को हल कर सकते हैं तो चलिए मैंने आपसे बोला था कि मैं आपको एक दूसरी बिधी बताऊंगा इसलिए चलिए मैं आपको उस कोशन की दूसरी बिधी बता रहा हूं मैं एक पर कोशन फिर से लिख देता हूं इसके बाद उस कोशन को मैं और आसान तरीके से बता देता हूं आप दोनों में से कोई तरीका अपना सकते हैं ठीक है जर ध्यान से सुनिएगा सत कोशन यह था जदी समुच्चा है ए बरावर एक दो तीन चार पांच मैं कोई संबंध आर में कोई संबंध आर इस प्रकार है की इस प्रकार है की किस प्रकार है तरीके का कोई संबंध आर इस that mod a minus b, ठीक, समसंख्या है, तो सिद्ध कीजिए, तो हमें क्या करना है, तो हमें करना है, सिद्ध कीजिए, संबंध आर, एक तुलिता संबंध है, और बच्चों तुलिता संबंध पर ही कोशन आएगा, याद रखेगा, इसलिए मैं सबसे इसी को फोकुस कर रहा हूँ, क्योंकि जिसने तुलिता सिद्ध कर लिया, उसने संक्रमक समिता सो तुलिया सिद्ध कर लिया, ठीक है, तुलिता संबंध है, ठीक है, तो आएए, इस एक कोशन से, यह मैंने कल आपको बताया था, और आसान तरी किसा, आज मैं इसको बता रहा हूँ, अब ज़र देख लिएगा, देखेगा, ए और बी दिया हुआ है, और आपको याद होगा बच्चो नहीं कोशलिए से रुक्षन, और से रुष्यमें, यह सम्भंद हमारे पास आमने दिया गया है, इस सम्भंद को मुझे सब सेफले क्या स chef करना अपड़ेगा, यह सॅतूलि सम्भंद है यह सिद्ध करेंगे, फिर सम्भंद को क्या सिद करेंगे, संक्रमme करेंगे, तिनों स सबसे पहले आप पहला हाइडिंग डालेजे, सवतुल्य संबंद, क्या? सवतुल्य संबंद, कितना आसान है इसको लगाना, सवतुल्य संबंद, सबसे पहले संबंद लिख लिए, कि इसी संबंद र को ही आपको क्या सिद्गरना है, तो सवतुल्य संबंद में दो चीज़ ल 4 5 ठेक और आर लिखें आप आर क्या दिया हुआ है क्या दिया हुआ है देखे एक वामा भी संबंध में सच डाइट मॉड ए माइनस वी वामा सम संख्या है आपको याद होगा चाहिए इसको लगाने का बहुत ही आसान तरीक हमारे पास है आये देखते हैं पैस उमयने समस्चे संबंध है तो सबसे की पहले हम गया हुएँ हम एक ओयो मानते हैं आर यख़ाद रहुक है जब हम खायte है तो हम हमेसे की संबंध में मानते हैं इस बात का खासा ध्यान ठियाए चलिये λέगे माना माना, ठीक, अब यह A है, पच्छो इसमें A और B दिया हुआ है, ति पर X, Y मत मानिए आप, A B दिया हुआ तो A, B, C मानिए आप, ठीक है, माना, A belongs to capital A, A belongs to capital A, आप मान लीजिए, तो सौतुल के लिए हमें क्यासिद हैं, आप जानते हैं, क्यासित करना कुछ नहीं होता है, आप जानते हैं, A to VIP приlong to B माना मैंने, क्या है A comma A belongs to R आपको याद होगा तो याद होगा है यह हमारा सोत्यल समझ गए एदी एक और जो हुआ है A में है एदी कोई और जो मेरा A में है तो इसका A, A किसमे होगा R में होगा ऊपर यहां जहाँ-जहाँ B है वेटा तके एक कॉमा A कर आएगा जब b की जगा you guy अब क्या रखने एस b को हटाईये यहा सब्nsinn लेखिये का बस b क्या स्थान पर कि क्या स्थान पर यह बीयों स्थान पर रखने यह क्या कर रहा हूं है are सचिद है sorry केली परस में a quama a आप अब आएगा सचिद है mode में क्या A minus A quama sum sanghya है आईए जरा देखे क्या है मेरे पास R R मेरे पास आई देखे A quama A जानते हैं यह क्या पता रहा है A quama A ही हमारा सोतुल बता रहा है सोतुल करते हैं मैं बच्छों A का सम्मंद A से होना चाहिए हो गया जरा बताईए कहीं यहां से कितना आएगा A में से खटाईए जीरू आएगा जीरू quama sum sanghya है अब बताईए बच्छों मैंने कल भी बताया था आपको आपको शाद याद हो तो अच्छी बात है ना याद हो तो अभी कोई बात नहीं मैं आपको एक बार फिर बता देता हूँ याद रखें sum sanghya है हमारा 6 ने भी sum sanghya है मेरा 2 भी sum sanghya है मेरा 4 भी sum sanghya है इसलिए तो मेरा 10 जो था 10, 20, 30, 40 इस अब कैसे sanghya होती है बच्छों 10 भी हमारा जबकि 1 हमारा क्या है भी sum है लेकि 0 हमारा sum है इसलिए जब पूरा 10 होता है तो 10 हमारी sum sanghya हो जाए 10 किसे भाग हो जाता है 2 से तो याद रखेंगा 0 को हम sum sanghya लेते हैं इस बात को भूलिएगा नहीं 0 को हम क्या लेते हैं sum sanghya तो बताएए ये बात हमारी सत्य है की नहीं 0 sum sanghya है आ गया इसका मैं बच्छों ये जो अंदर लिखा हुआ यदी सद्य आता है तो हमारा sumbend क्या हो जायगा सवत्यूल सम्द्ध को follow कर गया ये सवत्यूलिय उजायगा अधद संबंद आर संबंद आर सवत्यूलिय संबंद है बतें देखें चलिए ये आर कैसे दोगया सवतुल सिद्ध हो गया, सवतुल सिद्ध होने के बाद हमें कैसे सिद्ध करना है, सम्मित सिद्ध करना है, आइए दूसरा देख लेते हैं हमें, कि हम सम्मित कैसे सिद्ध करते हैं, ठीक है, आइए देखते हैं, देखेगा, दूसरा, सम्मित संबंध, और सम्मित संबंध के इसका मतलब होता है अब आपके कुछ भी नहीं ले सकते हैं अब बाकिवी नहीं ले सकते हैं बाकि कुछ भी नहीं सकते हैं अब मैं करता क्या हूं अब आपको संब्मित कर लिए पता होगा कि सम्मित संब्मित कैसे होता यदि एक वामा भी ध्राइन सुनिगा है मरी वाइज यदि एक वामा भी a क्वामा बी यह बिलांग करता r में तेज़िए का उड़ता क्या b क्वामा ए किसमें r में देख लें आप a b r बिलांग करता है और b a b किसमें बिलांग करेगा आगे बढ़ते बचो अब हम करेंगे क्या बहुत सम्बल पादे बचों अपने संबंद्र लेजिए यह लिखने के बाद यह लिखने के बाद आफ सेंस कि आर बराबर क्या मेरे पास a क्वामा इस अब क्या मॉड में a minus b क्वामा संव्च अब पुच उ ध्यान से अबस उने हो मोग है अवं करते क्या है यह या समसं क्या है यह द्या किरेंगे-दिया क्या है इस a का सम्मद्ध b iniya पे तो में नेक्स प्लाइं में क्या करना पढ़ेगा b का सम्मद्ध b a से ऐसा सिद करना पढ़ेगा तुम करेंगे क्या बड़ा सिंपल है काम पचुप इस a की जग ठान सुनिया गार इस a की जगा क्या रख दीजे बी रख दीजे और बीकी अस्थान परक् ए रखने पार तो बच्चों हमें करना क्या है जो आप A देख रहे हैं A की जगह दोगे A B का संबंध है तो मुझे क्या लाना है मुझे B A का संबंध भी लाना होगा तो A की जगह B रख दीजिए और B की जगह A रख दीजिए दिके therefore यह मेरा R कासा हो गया R हो गया दर देख यहां B रख दीजिएगा B क्वामा A such that जरा आईए यहां पर आते हैं यहां पर भी क्या हो जाएगा बच्चों B minus A हो जाएगा होगा की नहीं कि B minus A क्वामा क्या सम संख्या है ठीक अच्छा जब बच्चों जरा एक बहुत आईएगा आप भी जानते हैं A minus B जदी सम संख्या आएगी मौट लगा है जरा देखेगा एक एक जामपल मैं आपको यहां पर ही छोटा सा देदे रहा हूं जरा इस ब्रक्रिप देखेगा ज इसे A कामान मैंने 5 ले लिया ठीक बी कामान मैंने 1 ले लिया चलिए जरा इसको उल्टा कर दीजिए अब B minus A 1 minus 5 जनते हिंए A मौढट के इंदर कितना आएगा माईनस जाएगा मॉढट के अंदर मैनस जाएगा और मॉढट भटाएंगे तो फिर यह क्या चार आ जाएगा देखें दह backyard बंच्पक Samsung कैं हमारे पास आगई तो कहने क्या मतलब है पुए एक समसंग क्या है मौड गें दर तो मौड गें दर बी माइनस अभी हमारा क्या होगा समसंग क्या होगा अब बात ही आई कि इसको दिखायक कैसे जहाए यह तो मैंने आपको एक्जाम्पल लेकर काहा समझा दिया बहुत सिंपल सा काम करना है बच्छों हमें सुनिएगा आपको मैं एक बर बताया था A minus, आप यहाँ पर करें क्या, common निकाल लीचे, minus common निकाल लीचे, देखे, मैं निकाल रहा हूँ, R is equal to B, कि B A है, such that, mod, minus common निकाल लीचे, bracket के अंदर, minus common निकाल लेंगे, तो उल्टा हो जाएगा, A minus, B चला जाएगा, comma, sum, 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 क्या है, देखे, यहां में ही पिर लीचे, B A ही होगा, अब देख रहे हैं, तो R हमारे पास क्या हो था जाएगा, भी, comma, A such that, अब यह mod के, यह mod के अंदर, क्या है, negative है, तो माट जाएगा, तो positive करते हो, फिर जाएगा, A minus B, comma, sum, कि अधर देखी उपर लिखा हुआ है कि ए माइनस भी कैसे बपने अच्छों निर्मान फिद्ध क अगि za सबसे बड़ी एक ही दिक्कत है लिखने की और आप यदि मेरी बातों को ध्यान दे रहे होंगे तो मैं सारा कुछ अपने प्रसंद सही लिख रहा हूं लुख कीजान करें में पर्संद सही कापने आपने लाजिक्स लगाार तरह करें इस रही कंडिशन गाए और देक्षा ने टिया था आ अपको याद आपको यादी थे कि मैंने पताया यह ए पिलांग तो आप पिर करना क्या तो बी ए रख देना है कहा नहीं खता हूं आप देख लीजिए यहां पर आगे आईए यहां पर कामया भी किया कुछ नहीं वहीं अपने किसमें दो आयो मांद दें ए बिलांग चुछ अर यह आपको यादी होगा क्या आज बिलांग चुछ वार तो बी यह भी लैंग्शो आप डी अज़िए और को अर में होग कोसे सम्मुल्द होगा संभी समय समन्द होगा हैए दो आपना ने 속rences करते देल मिलांग दहले कि लिक लिखने के बात बी की जगह ए रख दिया और एक ऐ रख दिया और ब की जगह यह रिजल्ट आ गया मैंने क्या किया विदा कुछ ने किया ठीक है तो कहने का मतलब यह पच्छो बहुत आसान है आप बुक में देखेंगे तो लिखने के आपको दिक्कत आएगी इसलिए आप बुक को न देखें मेरे फॉर्मेर पर चले और अब कपी आसानी से इसको कर सकत है दिसरिए बbor ऐहसा धिर यहासे दिखें आऔर ठीक हो गया एसका मतलब आर एविटा है और वीयों गया यही सिद्कर prosecutor car यह कूण से संबंद हो गया समिशाम अग्ये यही श्रूरू रहा यहे इविकित आया जिरस्दन देखा तो आब मैं यहां लिख दूंगा अब मैं इसको मिटार रहा हूँ बच्छो यहां पर जार देखिए मैं मिटार रहा हूँ ठीक है और देखिए बच्छो ठीक है बच्छो आई अब आते हैं अब देखिए कि अता जब यहां देखिए का इसके नीचे अता संबंध आर एक सम्मित संबंध हैं आर कैसा संबंध है संब्मित संबंध है बच्छो तो बच्छो जैसे आर मेरा संब्मित संबंध हो गया तो अब मैं स्टार्ट करूंगा संकर्मक के लिए और आपको याद है कि संकर्मक के लिए हम कितने अवयों लेते हैं तीन अवयों लेते हैं एक्स वाई और जेट आये तीनों अवयों खाऊंगे समुच्छ ए में माने जाएंगे जो कि आपके कोश्चे में हमेजा दिया ही होगा मैंने बताए भी आपको ठीक है तो आए तीसरा अटिंग डालते हम और बच्छो आपको याद होगा कि संकर्मित में ज्यादा ओयों हो गये थे और च्छे कर्ण में काभी समय लग गया था इसमें ज्यादा देखियेगा कितने आसानी से अप संकर्मा का अपका लग जाएगा क्योंकि बच्छो आवयों अधिक हो जाने से संक्रमा कोई चेकर्ण में दिक्कत होती है बाकी सम्मीत और सौत तुलम यह जाए तभी आपको संक्रम के लिए इस मेहतर का भी प्रयोगा आ संक्रमक संबंध चलिए संक्रमक के लिए मैं क्या करता हूं पहले मैं माना फिर से वही बाद के भी पांच मान है याद रखेगा अब यह संक्रमक में आगे यह तो मैने मानता हूं इसके बाद इसका रूल पी जानते क्या क्या a b belongs to r तथा a b के पीचे बंद a b belongs to r तथा p c belongs to r यह implies करता है क्या implies करता है यह implies करता है A C belongs to R चलिए यह आपके सामने मैंने लिख दिया A B का रिलेशन, R में होना चाहिए B C का रिलेशन, R में होना चाहिए इन दोनों की मदद से मैं तीसरे को क्या करता हूँ? प्रूब करता हूँ एक संविक्रा में यहां से बनाता हूँ इन दोनों को हल करता हूं हल करके क्या ला देता हूं सी यह निकी राइट है साइड इंप्राइजट के बाद आप जर्रा दिखिएगा चलिए आते हैं तो पहले आप अपना संबंद लिख लें संबंद दूसर संबंद बीसजी में होना चाहिए अब फिर sense रज़र ढ़िए में क्या चाहिए तो एक एस्थान पट बिर ड़िये एबी का सब्सक्राइब की सामने है अब मुझे बीसी जाहिए बीसी में निकाल लूँ गा मेरे पास एबी में हो जाएगा मेरे पास भी होझाया अपिर इन दुनों को में क्या करूंगा हल लूँगा तो यह सब्सक्री सब्सक्राइब एक जगह है वेहं किया रख दीए हमें एक एप your मेरे पास है भी हो गया अब मुझे BC जीए BC केसा निकाला है देखिए A की जगा B रख दीजिए और B की जगा C मैं लिख दो रहा हूँ यहां पर A के इस्थान पर A के इस्थान पर B तथा B के इस्थान पर C रखने ठीक है ज़र दखेगा A की जगा B और B की जगा C रखिए therefore मेरे पास R क्या आया अगे A की ज़गे क्या रखेंगे A का स्थार पर B तो देखे B C में मेरा संबंधन क्या बच्छों मौड़ा B minus C क्या संख्या है हो गई बात देखे A minus B और B minus C को संख्या है इन दोनों की मत कि इसको मैं कैसे प्रूप करता हूं इन दोनों की मद्द से मैं तीसरे को प्रूव करने जा रहा हूं और राइटन सेट अब देखते रहिए ठेख देखें कर बजा हूं सेंस मौड र a – b क्या दिया है सं-94 र a – b बच्चों संसंखय। Evet बच्छों संसंखया है कैसी होती है दरब दियोगा भोलिए जितने भी हमारी संसंखयाें हैं ध्यान से सुनियेगा मारे जिदनी भी क्या हैं संसंखया होती है वो सब की सब दो से विभाजित होती हैं ठीक यानि किसे दो से क्या होती है विभाजित होती है तो दो से विभाजित होगी बचो तो कुछ न कुछ क्या आएगा भागफल आएगा ठीक भागफल आएगा जैसे कि हम कोशेंट बोलते हैं अंगरेजी में तर देखेगा क्या मैं इसको ऐसे ल तो क्या मैं इसको यह लिख सकता हूँ, therefore, mod of a minus b, ज़र दिख दरियेगा, by 2 divided lambda, बोदी, कोई दिख कर, मैंने 2 से क्यों भाग दिया, क्योंकि यह a minus b कैसे संक्या है, संसंक्या, और मैंने बताया, a minus b को दिख 2 से मैंने भाग दिया, भाग देने पर हो कितना आगया, lambda, यह मैंने क्या कर लिया है, मान लिया है, तरदो को धर दिख दिए, तेखिये, a minus b, मेरे पास दिखेगा, क्या आया, a minus b, is equal to, तो आगया कितना, 2 lambda, mod लगाय रही है, कोई दिख दर नहीं है, यहां से देख सकते हैं, बच्छों, ठीक, यह समिकर्ण बार-बार एक हुआ, फिर इसी तिखेगे से, since, क्या है मेरे पास, b minus c, क्या है, sum संख्या है, b minus c, क्या है यह, sum संख्या है, ठीक, आप इसको क्या लिख सकते हैं, तुरण, इसको भी, therefore, mod of b minus c, divided by क्या कर दीजे, 2 कर दीजे, और इसको mu मान लिजे, यहां भी लिख दीजेगा, क्या, माना, क्योंकि, सम संख्याओं को, इस सम संख्याओं को किससे भाग सकते हैं, हम तो से भाग सकते हैं, तो उधर चला जाएगा, mod में आएगा, b minus c is equal to क्या, is equal to यह हो जाएगा, 2 mu, और यह हो जाएगा, समी का नंबर 2, कोई दिख्याओं, तर देखेंगा, बच्छो, यह हो गया, हमारा क्या, समी का नंबर 2, 2 mu, हो गया, आगे बढ़ते हैं, बच्छो, तो याद रखेंगा, संक्रमप को थोड़ी दिक्कत होती है, समझे में, लेकिन यह भी बिल्कुल आसान है, ठीक है, तो समसंक्याद यह है, इसलिए मैंने 2 से भाग दिए, मौट को भी, को दिक्कत, अब बच्छो, मैं क्या करता हूँ, एक और दो, दोनों को मैं क्या कर देता हूँ, जोड देता हूँ, जरा एक और दो, दोनों को आप जोड़ने तो जरा, जरा जोड़ के देखिया, उपते ही कितना आता है मारे पास, ठीक है, देखिये, अब मैं, बच्छो, उपर से कोश्चन भी मैं मिटार दे रहा हूँ, अब तहां सी देखियेगा, अब मैं इसको जोड़ने जा रहा हूँ, ठीक है, देखिये, यदि ये संकर्मक हो गया, तो अपने आप, क्या क्या सिद्ध हो जाएगा, अपने आप, सिद्ध हो जाएगा, कि आर एक, तुलिटा संबंद है, आईए, जबकि संमित सिद्ध हो चुका है, शंकर्मक सिद्ध हो जाएगा, शंकर्मक में सिद्ध करने जा रहा हूँ, ठीक, आईए देखते हैं, हम करें क्या ? एक और दू को जोड़ दें तो 1 plus 2i, 1 अब plus 2 को मैं करता हूँ आपर, आप ज़र देख लिजएगा, 1 plus 2, तो let's let you take a, बच्छो, mod of a minus b plus mod of b minus c is equal to 2 lambda plus 2 mu, बच्छो, चलिए ठीक है, बच्छो, ज़र ध्यान से सुझेगा मेरी बात, अब एक बाद जानते हैं, a minus b, mod लगा है, तो यह हमेशा, कैसी राची आएगी? positive आएगी, ठीक, अब अब में B minus c μोड लगा है, तो इसके अंदर से जो आनीमली राची क्या होगी, क्या होगी वह भी मेरे क्या होगी पॉस्टिव होगी तो मैं करता क्या हूं कि इसको मैं पॉस्टिव ले लेता हूं इसको भी मैं क्या लेता हूं पॉस्टिव ले लेता हूं तो मैं इसको क्या लिख सकता हूं क्या ए माइनस भी और इसको क्या पूरा धनात्मक लेने पर तो लेने पर हमारे पास क्या आएगा यह आजाएगा a minus b plus जर्धान दखेगा b minus c is equal to 2 common निकाल लीजे lambda plus mu आजाएगा आप बच्छों देखे p से b मरत क्या हो जाएगा कर जाएगा a minus c is equal to 2 lambda plus mu हो जाएगा दो से भाग देजिए a minus c by 2 is equal to kya lambda plus mu आप जानते हैं बच्छों यह हमने positive लिया है ठीक है तो यहाँ पर भी अभी क्या है पॉसिटिव हैगा तो आप इसको लिख सकते हैं क्या mod में a minus c by 2 is equal to kya lambda plus mu इसका क्या मतलब हुआ बच्छों इसक लिख सकते हैं अधा mod of a minus c comma 1 sum sankhya है तो तुरंट मैं क्या कर सकता हूँ इसको तुरंट बच्छों मैं इसको लिख सकता हूँ आपके सामने यह अब ध्यान से देखें अता संबंध आर अता संबंध आर एक संकर्मक संबंध है अब लिखेंगे संबंध आर तीनों संबंधों तीनों संबंधों कों परदर से तीनों संबंधों सब तुल्य संबंध तथा संकर्मक कों प्रदर्शित करता है अता और एक संबंध है ठीक है बच्छों, तो देखिए मैंने आपके संबंध कर दिया, मैंने इसे तुल्यता संबंध प्रूप कर दिया, ठीक है तो अब आगे मैं आपको एक और कोशन बताने जा रहा हूँ उस पर ध्यान लगाईएगा ठीक है वह कौशन कौन सा है वह देख लें आप बच्छों अपके NCRT कहाई है कि कोशन है मैं उसको भी आपको बताने जा रहा हूँ फरह वो देखिये का एक कोशन है ये तो बच्छो ये अबने तुलिता सिद्ध कर लिया इसके बाद देखें नय कोशन मैं कोशन भी लिख दे रहा हूँ इसके बाद मैं उसको आगे आपको बताऊंगा ठीक है देखियेगा कोशन देखियेगा एक कोशन देखिये जदि किसी नगर में किसी नगर में किसी समय समय नगर के निवासियों का का समुझ्चा है हो तो यदि किसी समय यदि किसी नगर में किसी समय नगर के निवासियों का समुझ्चा है कैप्टल ए हो तो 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 संबंध आर संबंध रखियेगा मैं लिक दर रहा हूं संबंध आर बराभर एक्स क्वामा वाई सच एट एक्स क्वामा वाई का पिता है हुआ है जब हो पाटन चाहिए है यहीखता है ये वाई का पिता है ये मुढ़े करना है यह नदुको सब्सक्राइब किया सम्मान सम्मीत है सवतुल या संकरमग है ठेख तो सम्मान आर की जाच कीजिये की जाच कीजिये की यह सवतुल क्वाम सम्मीत है संकरमग संबंद है तो पर चुम मझे ज्याच कर नहीं तर ध्यान से देखेगा इस पर कोशन थोड़ा अलग अलगा है अब देखे इस्ट्रेटमेंट में कोशन दिया है इस्ट्रेटमेंट में कोशन दिया है वाक में दिया है गुण के रूप में कोशन दिया है नहीं है सब्सक्राइब निर्माड़ दिने को श्रम पर दू यदि किसी नगर में किसी समय नगर के निवासियों का समुझे के अप्तल हो तो समझ आर इतना दिया और एक्सवाई सचिदर एक्सवाइं खाविश की यह सम्मेट संक्रिवत सम refresh नहीं नहीं क्या है वहला है थे कोश्ण को को देख लिया धSean क्या लिए इसको यही बचल यही को आपेट तड़ना है बच्चे गले समझ नहीं को पिता रहे यहाद रहे एक्स क्वामा वाई का पिता यहनी की वाई का पिता कौन है एक्स है यह एक्स पिता है तो यह क्या होगा एक्स पिता है तो वाई क्या होगा वाई बच्छों अपने आप पुत्र होगा पुत्री भी हो सकती है ठीक ना यहीं कि एक्स पिता है तो वाई या हो तो उसका पुत्र होगा या तो उसकी पुत्री होगी दोनों में से कुछ भी हो सकता है ठीक है ना जला देखिए का इस होगा बात भी तक मैं वही तरीके चल रहा हूं अभी तक मैं वही िरिका लेके चल रहा हूं अभी तक тुर्छ सुनिये कहा आईए टो कि मैं अभी तक आपको बताया कों संभन सब्रкивस आप्षाने क्या समुच्छा दिया गया जडरे एक समुच्च यह है, नगर में लोग रहते हैं, जिदे नगरवासी हैं, सब को मिला करके, ठीक, एक समय इसलिए बोला उसने, कि भाई नगर में भी लोग हमेसा आते जाते बदलते रहते हैं, कई दूसरी नगर से आ गए तो, तो इसलिए जब एक समय, पर्टिकुलर समय लिय क्या होगा उस समय उन्हां के लोगों का समुच्च बनाया गा होगा उस समय जो लोग थे उनके बीच में एक सम्मन दिया गया एक्स कॉम वाई का क्या पीता है असार्ड आप समझ गए हो तो आए मैं इसको डीटेल में बताता हूं आपको सौटुले सम्मन तो बच्चों आपको पता है कि सौतुल सम्दम में क्या है को यह मानेंगे किसमें A में माना X belong to A यह इंप्रस करेगा क्या X comma X belongs to A यह आप जानते हैं यह आपको लिखना भी पड़ेगा विना इसके लिखन कोई काम चलने में वाला है नहीं अलए हमके पने संबंद लिखें के हमारे सामने कोशन में दिया गया है यहに इसको या इसको समझे ले इसको समझ लेंगे तो प्रुटाबेटर है याद करने की कोई मतलब नहीं होता क्योंकि एक्स उच्छे में है तो एक्स एक्स किसम में होगा हमाने कई बार बताया है और बार बार मैं इस चीज को बताता हूं क्योंकि इस ही को पहले examiner देखता है नंबर देने के लिए चलिए आगे बढ़ते हैं आईए X belong to A के बाद अब मैं आता हूँ बच्चों अब मैं करूंगा संबन लिख दिया संबन R मेरे पास क्या है ज़र देखेगा संबन R मेरे पास क्या है X comma Y such that X comma Y का पिता है X पिता है किसका? Y का अब मैंने आपको तरीका बताया बच्चों संबन के लिए क्या करते है Y के अस्थान पर X रख दीजिए अजरा पताए है सही है की नहीं Y के अस्थान पर क्या? X रखने पर Y के चुके X रख दीजिए तरह देखेगा sense R बराबर X, X X का पिता है अब आपको बताना है यह लाइन सही है या गलत है यदि यह लाइन गलत हो गई यदि यह लाइन गलत हो गई तो हमारी कहानी कतम हो जाएगी यानिकि यह सब तुल्ले नहीं होगा अच्छा बताए X का पिता है एक हसने की बात है, X, X का पिता, इसका क्या मतलब हुआ, क्या कोई वेक्ति स्वयम का पिता हो सकता है, क्या मैं खुद अपना पिता हो सकता हूँ, बिल्कुल नहीं बचो, ऐसा हो नहीं सकता कि कोई वेक्ति स्वयम का पिता हो, क्योंकि यही कोई वेक्ति मैहूद, मेरे कोई जब्ली जरूर हैं, वो कि अन्य कोई दूसरे हैं ठीक है तो जो हिए लुटेज थो निग ahí कि यहांपर एकस- एकस का पिताय नहीं होसकता कोई वैगती अपने आप का पिता नहीं बन सकता इसका म gap क्या हुआ या बात गलत है तो है लिख दीजेगा कोई ही रखती स्वेम का पिता नहीं हो सकता हम जानते हैं कि कोई भी रखती कोई भी रखती स्वेम स्वेम अपने आपका पिता नहीं हो सकता है अता संबंध आर सवत्तुल संबंध नहीं है चलिए पहला मैंने आपको बता दिया ठीक है सवत्तुल संबंध नहीं है आया दूसरे के बात करते हैं सवत्तुल के बात बच्चों हम क्या चेक करेंगे समीच्चे करेंगे यह बात आपको पूरे समझा के तो यह सवत्तुल संबंध नहीं निकला बच्चों सवत्तुल नहीं यह हैं खेड का हम संभी तो आइए दूसरी बात हम यहां ले लेते हैं संभी थे शंबन्ध फूर को टेक संभी संभी संब्ष भॅभ के जानते हैं कि हमें दो यह उम आधिए पड़ते हैं गया नहुत देखें माना क्या अब जानते हैं X, Y वो बिलांग करेगा किसमें A में A में मानते बचो therefore X, Y belongs to R के इंप्लाइस करेगा Y, X belongs to R आपको बताएं लिखना ही पड़ेगा बचो इसको तो याद कर रखिए एक दम दिमाग में आपको यह रहना चाहिए X, Y, A में मानेंगे और X को Y, R में है तो Y को भी X, R में होगा आईए यहाँ पर मैंने संब्मद लिख लिया अब हम यहाँ पर क्या करेंगे तर देखिएगा इसको मिटार दे रहा हूँ उपर हैंने दीजिए आप यह लाइन आइए देखते हैं हम देखिए बचो हम करेंगे क्या यहां पर भी आप तर देखिए यह बास सही है अब इसमें क्या होता है एक relation दिया रहता है आप देखिए यह relation मेरे पास दिया है मुझे इससे सिद्गरना है तो जो दूसरा लिष्ण से बनाना पड़ेगा तो उसमें करते क्या है उल्टा कर दीजिए यही एक्स की जगह क्या रख दीजिए लिखिए एक्स के अस्थान पर य तथा य के अस्थान पर एक्स रखने बर जब देखिए का इस एक्स की जगह क्या रख दीजिए य अब फिर य की जगह क्या रख दीजिए एक्स की जगह क्या रख दीजिए ज़र देखिए क्या है मेरे पास therefore जब देखें यह हो गया y, x जब आप यहां बदाएगा y, x का पिटा है अब जब जब देखेंगा देखेंगे x के एस्थान पर y रख दिया y के एस्थान पर मैंने क्या रख दिया x तो देखें x y का रेलेशन यहां था और यहां y, x का रिलेशन यहां आखेंगे आएगज आफ एक पर y के रेलेशन को बढ़ीए और एक बार y, x का रेलेशन को बढ़ीए अब बताएगा बच्यों x पिता है y का उजड़र की एक एक किसका पिता है y का पिता है तो जड़िए बताएं क्या यहां पर Y, X का पिता हो सकता है यही आपको एक मिट के लिए सो चन्व है ऑच्छों ध्यान से आप इस चीज़ को देख सकते हैं और मुझे बता कि यदि X Y का पिता है किआ Y भी X का पिता हो सकता है यदि ऐसा है या नहीं यह तो आप 아सानी से देख सकते हैं ठीक है जरा इसको आप ध्यान पुर्वक मैं आपको एक समय दे रहा हूं कि आप एक मिनिट इस पर विचार करें और बताएं इसमें क्या उत्तर हो सकता है ठीक है ना चलिए ठीक है बचों क्या आपने सोचा बताएं जरा क्या एक्स-वाई का पिता है तो क्य ठीक है ठीक है चलिए मैं आपको बता रहा हूं कि इसमें क्या हो सकता है मैं आपको इसलिए समय दिया कि आपको इसमें को कोई दिक्कत नहों जरा देखें क्या एक्स के अस्थान पर वाई और वाई के अस्थान पर आपने एक्स लिख दिया तो जरा देखिएगा बच्चो को老師 सुंनिए का दो यह एक सीच पिता है kiska Y G diese कि मतनल क्या X एक सीच पिता है और Y क्या प्तर है यह लटा हो गया यह जो पुत्र था वो एक पिता हो गया किसका अपने पिता का तो एक जिए हैं सीच बात जिंग मेरे पिता जी है तो समय चेंग टो अंष्या मेरे पिता जी तो सामान थेखाढ़ घमाजृ ότι तो यह में वहताइप पीटा जी बोलता हुं हुआ है। पर वो मेरे पिता-जी है तो पिता जी रहेंगे। मैं पुतर इंप्ट के सरन पहुची चाहूं। तो अभी में पुतर ही रहाँँगा, में पिता नहीं रहाँगा। और ऑभी किसато अपने पिता का। तो पिछे, आप यहां से दरह हमें से दरह के ommT X पिता है Y का यदि X Y का पिता है तो कभी भी Y X का पिता नहीं हो सकता तो लिखेंगे हम जानते हैं कि हम जानते हैं कि X, Y का पिता है तो हम जानते हैं कि X, Y का पिता है तो Y, X का पिता नहीं हो सकता है अता संबंद आर समित संबंद नहीं है चलिए ये दोनों नहीं है आईए तीसरे पर हम आते हैं तीसरा क्या हमारे सामने इसरा वो देख ले ठीक है तीसरा हमारे पास है अब सावतुल सम्मीत संकरमक संबंद आईए हम संकरमक संबंद की बारे में अब बात करते हैं तो तीसरा संकर्मक संबन्द हो जाएगा, x, y, z हम लेंगे, तीन लेंगे बच्छों, इस बात को ध्यान दीजेगा, ठीक है, यहां तीन लेंगे, तो x, लेकि मैं मानूंगा, माना, x, y, z belongs to r, sorry, r नहीं होगा बच्छों, a होगा, ठीक, और x, y belongs to r, y, z belongs to r, यह implies करेगा, x, z belongs to r, ठीक, याद रखिए हैं मेरी बात, अभी जानते हैं, यदि x, y, r में है, यह कॉमा लगा दिया हैं, तथा लिखता था बच्छों मैं, यहां पर यादब को, तो x, y belongs to r लग दिया, y, z belongs to r लग दिया, तो x, z में किसमें बिलांग कर रहा हैं थी, r में, आई के यहां पर आते हैं, तो x के, अब ज़र देखिएगा, यह रिलेशन लिखने के बाद, मैं इसको बिटार के बच्छों, इसी में सही कर देता हूँ, ज़र उसको ध्यान से देखिएगा आप, अब हम संक्रमत की बात कर रहे हैं, धहन दीजेगा मेरी बात को, ठीक है, तो बच्छों, x, y का संबन तो मेरे पास है, अब फिर, अब हमें x, y हो गया, अब मुझे y, देखिए, x, y हो गया, अब मुझे दूसरा चाहिए, x, y के बात क्या चाहिए, y तथा y के अस्थान पर चेड़ रखने पर, चलिए रख देते हैं, आईए, therefore, r मेरे पास क्या मिला, y, z, such that y, z का पीटा है, ज़र देखिए, यहां पीटा पुद्र कर संबन्द हो रहा है, अब आप बसर देखिए, अब आप, फिर मैं आपको एक बेट दे रहा हूं, आप अपने से सोचिए, ठीक है, मैं रिलाक्स हूँ, आप अपने से सोचिए, क्या यह संकर में संबन्द हो सकता है, तब देखिए, यहां एक लाइन पढ़ी है ज़रा, x, y का पीटा है, यहीं कि तीन वेक्टियों के पीटा, a, p, और क्या, c, ज़र देखिए का, a पीटा ह है, और b, पीटा है किस का, c, यह फादर पिटा, यह भी फादर है, पत ले yaptरा है, तो अब पीटा है किस का, c का, c तो ऐ, c का पीटा हो जाएगा, अब बताये, a और, première आप सोचिए, जरुए, a और c, के पीच में क्या संमंद बनेगा, कि दादा पोते का बनेगा मेरे बाद समझें आप यहां पर दादा है उसका सी क्या हो गया होता हो गया जरा ध्यान से दगे एक किसका पिता है बी का अब बी किसका पिता है कि मान के चले मेरे पिता जी है तो मेरे जो बच्चे हुए तो मेरे बच्चे हुए मेरे पिता जी को क्या बोलेंगे मैं अपने बच्चों का पिता हूं तो मेरे बच्चे मेरे पिता जी को क्या बोलेंगे दादा बोलेंगे पिता नहीं बोलेंगे बच्चों बात समझ में हूँ ज़र देखेगा देखे मैं लिख रहा हूँ यदि X, Y का पिता है तथा Y, Z का पिता है तो X, Z का दादा होगा ठेख दादा होगा अता है और संकर्मत संबंध नहीं है चलिए बचे ऐसा कोशन एक ठीओरी वाला था मैंने उसको भी आपको एक्स्प्लेंट कर दिया आप अच्छे से सूब लगा लीजिएगा घर पे और मेरे वीडियो को देख करके आप समयझेगा यह पूरा परत निकरिएगा कि मैं पढ़ा क्या रहा हूं यह इतना थेओरिटकल चेप्टर है बच्छो तोड़ा कॉमसेट मैं जो बता रहा हूं इसको ध्यान दीजिए लिखने के फॉर्मेट पर ध्यान दीजिए आपको बास बाब एक दिक्कत आएगी इस चेप्तर में पीछे हटते हैं तोड़ा कि इस पे थोड़ी भूलते हैं लोग तो जो भूलते हैं बच्चों थीक बच्चे भूलते हैं इस टीचर भी भूलता बटा तो बच्चे इसको जल्दी भूलते हैं इसके लिखने का फार्मेट भूल जाते हैं इसलिए इसलिए इस चेप्टर को तो आपधा को दो बार पढ़ना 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 पड़ेगा इसका लिखने का प्रासेस क्या है त्रिक नहीं तो सकी तेORY जोटी छोटी भूल जाएंगे आप अजया थीकत भूलने में संक्रम में आती है याद रहिएगा थीक है